ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। दोस्तों, आज हम हल्दी की बात करेंगे। हल्दी के डिब्बे में डाल दे आज ही चुपके से यह एक चीज, माँ लक्ष्मी दोनों हाथों से बरसाएंगी पैसा। जी हाँ दोस्तों, आज हम हल्दी की बात कर रहे हैं। हल्दी तो हर किसी के घर में होती है, किचन की शान है हल्दी। हल्दी के बगैर हम किचन में खाना भी बनाते हैं, तो अगर हल्दी ना हो तो खाने का टेस्ट ही अच्छा नहीं लगता और बिना हल्दी का खाना भी नहीं बनता और ना ही कोई शुभ मंगल कार्य हल्दी के बिना होता, क्योंकि हल्दी शुभ गुण का प्रतीक माना जाता है। और हल्दी जो है नजर दोष से, बुरी चीजों से आपकी रक्षा भी करता है। तो हल्दी जहां खाने का स्वाद बढ़ाता है, आपके स्वास्थ्य के लिए भी बहुत लाभदायक होता है। स्किन के लिए भी बहुत अच्छा होता है हल्दी। हम स्किन संबंधी चीज़ों में भी चेहरे पर हल्दी लगाते हैं। शादी विवाह में हम हल्दी लगाते हैं वर वधु को, ताकि उन्हें नज़र दोष ना लगे, उन्हें किसी प्रकार की कोई दिक्कत ना हो। और हल्दी से माता लक्ष्मी बहुत प्रसन्न होती है। हल्दी का प्रयोग अगर आप करें तो माता लक्ष्मी दौड़े दौड़े घर चली आती है। खासकर शुक्रवार के दिन अगर करे तो और बहुत ज़्यादा लाभ होता है और माता लक्ष्मी जी का शुक्रवार दिन भी होता है। और हल्दी के उपाय करने से माता लक्ष्मी बहुत ज़्यादा प्रसन्न होती है और अपनी कृपा दृष्टि सदैव उस घर में बरसाती है। लेकिन आज हम आपको खासकर खास बातें बताएंगे। ज्योतिष में आपको कई परेशानियों को दूर करने का काम भी हल्दी करता है। और हल्दी, पीली वाली जो हल्दी है, देव गुरु बृहस्पति से संबंध रखती है। अब गुरु की कैसी भी परेशानी, चाहे संतान से संबंधित हो, धन से संबंधित मुश्किलें हो, पढ़ाई से संबंधित मुश्किलें हो, या फिर अपने करियर, रोजगार संबंधित मामले हो, घर में धन नहीं आता, धन टिकता ही नहीं। दोस्तों, ये हल्दी का बस आपको हल्दी के डिब्बे में एक चीज डाल देना है चुपके से, बिना किसी के देखे। फिर देखिए माता लक्ष्मी कैसे चमत्कार करती है आपके घर में और खूब धन संपत्ति बरसाएगी आपके घर में। आप अगर रोडपति भी है, करोड़पति होने में देर नहीं लगेगी। महिलाओं के विवाह से संबंधित कोई भी तकलीफ हो तो हल्दी बहुत काम का होता है। ज्योतिष के अनुसार अगर आप रोज नहाने के पानी में एक चुटकी हल्दी डालकर नहाते हैं तो आपका विवाह जल्द होता है।
जिन लोगों का विवाह देरी से हो रहा था या जिन लोगों का विवाह हो तो जाता है लेकिन विवाह टिकता नहीं है, यानी आए दिन लड़ाई झगड़े पति पत्नी के बीच होते रहते हैं, तो आपको एक चुटकी हल्दी आपको लगातार इक्यावन दिन आपके सर के नीचे, तकिए के नीचे, पुड़िया में या पीले कपड़े में बांध कर रखे तो पति पत्नी में प्रेम बढ़ता है। बुरी नज़र के शिकार अगर आप हो जाते हैं या बुरी नज़र किसी की लग जाती है तो बस हल्दी का स्वस्तिक अपने मुख्य दरवाजे पर लगा दीजिए। इससे आपके घर में किसी की बुरी नज़र प्रवेश नहीं करेगी और करियर में सफलता पाने के लिए आपको एक चुटकी हल्दी शुक्रवार के दिन माता लक्ष्मी जी को जरूर अर्पित करनी है। इससे आपको बहुत लाभ होगा, करियर में सफलता मिलती है इससे अगर आप ये हल्दी का उपाय करते हैं। और धन व्यवसाय आता है, धन टिकने लगता है। और यदि आप सुबह सुबह नहाने के बाद श्री हरि के चरणों में थोड़ा सा हल्दी लगाकर खुद के माथे पर, कंठ पर, कलाई पर तिलक लगाकर घर से बाहर निकलते हैं तो आपके कार्य बनने लगते हैं। चाहे आप किसी बिजनेस व्यापार के शुरुआत करने के लिए जा रहे हो या किसी इंटरव्यू के लिए जा रहे हो या किसी एग्जाम के लिए जा रहे हो, आप अपने माथे पर हल्दी का टीका सुबह सुबह लगाकर चलना है। लेकिन उसके पहले भगवान विष्णु जी को भी लगा दे हल्दी का टीका और माता जी के सामने भी जरूर रख दे थोड़ी सी हल्दी। इसके बाद ही निकले। तमाम कार्य सिद्धि होते हैं इससे। और अगर घर में ज़्यादा वास्तुदोष हो, यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा वास्तुदोष हो आपके घर में, तो ये हल्दी आपके घर के वास्तुदोष को भी दूर करता है। आप अपने मुख्य दरवाजे पर हल्दी से स्वस्तिक जरूर बनाइए और साथ ही शुभ लाभ हल्दी से लिख दीजिए, तो इससे माता लक्ष्मी बहुत प्रसन्न होती है। और दोस्तों, यह हल्दी जो है आपको एक पीले कपड़े में बांध के और आपको सदैव अपने पूजा स्थान पर जरूर रखना है। अब हम बात करते हैं कि किचन के डिब्बे में चुपके से एक चीज डाल दे, जहां आप किचन में जिस डिब्बे में हल्दी आप रखते हैं उस डिब्बे में क्या ऐसी चीज डाल दे ताकि माता लक्ष्मी दोनों हाथों से कृपा बरसाए, आपके घर में धन धान्य बरकत करे और जीवन में सफलता प्रदान करे और खूब सारा जमकर पैसा आए आपके घर में, सारे दुख तकलीफ मिट जाए और माता लक्ष्मी यानी महालक्ष्मी दोनों हाथों से बरसाए आपके घर में धन। तो आपको हल्दी वाले डिब्बे में जो, जो डिब्बा जिसे आप किचन में खाने में डालने के लिए जो इस्तेमाल करते हैं उस डिब्बे में आपको आपके घर में लाल मिर्च होगा तो लाल मिर्च आप उस डिब्बे में चुपके से डाल दे शाम के समय।
लाल मिर्च आप एक डालिए या पांच डालिए इस हल्दी के डिब्बे में। आप यकीन मानिए, दोनों हाथों से माता छप्पर फाड़ के धन बरसाएंगी, खूब धन संपदा आएगी। साथ ही शुक्रवार के दिन विशेष तौर पर हल्दी के डिब्बे में आपको दो दाने मिश्री भी डाल देना है। इससे माता लक्ष्मी बहुत प्रसन्न होती है, धन धान्य में वृद्धि करती है, सुख सुविधाएं बढ़ाती है। हल्दी का प्रयोग वैसे भी देखे, हल्दी माता लक्ष्मी जी के सामने एक पोटली बनाकर सदैव रखना चाहिए और अपने किचन में जहां आप हल्दी रखते हैं वहां हल्दी जिस डिब्बे में आप हल्दी रखते हैं उस डिब्बे में हल्दी कम कभी भी ना होने दे, सदैव उसको आधे से ऊपर ही रहने दे, तो धन की बहुत बरकत होती है। माता लक्ष्मी सदैव वास करती है आपके घर में और दोनों हाथों से बरसाती है धन संपत्ति, खुशियां, सब कुछ। साथ ही आपके घर में अगर लड़ाई झगड़े कलह क्लेश होते हैं तो हल्दी के डिब्बे में आपको दो तीन दाने धनिया डाल देना है। यकीन मानिए खूब बरकत होगी और क्लेश वगैरह सब मिट जाएंगे। तो दोस्तों, हल्दी से संबंधित ये छोटा सा प्रयोग जरूर करें, जिससे माता लक्ष्मी प्रसन्न होकर आपके घर में दोनों हाथों से बरसाएगी पैसा ही पैसा।